मैं टीच्मेंट पर उनलाइन क्लासेस क्यों लेती हूँ? भला क्यों न लूँ? ये इंडिया का एक लौता प्लाटफॉर्म है जो 100% फ्री है बिना किसी लिमिट के और नई शुरुवात करने के लिए इससे बहतर और क्या होगा? बस एक स्मार्टपॉन चाहिए और सुहानी शर्मा की ओल इंडिया इंग्लिश क्लासेस हो गए शुरू? इसलिए तो कहते हैं कि टीच्मेंट पर टीचिंग आसान है तो आज ही डाउनलोड करें टीच्मेंट इंडिया का नम्बर वान टीचिंग है नमस्कार मित्रो आजने परधानमंत्री जी के नेतरतब में आज कैबनेट की बैठक हुई उसमें दो विवागों को लेकर निर्णे हुए पहले में रेल्वे मंत्राले के बारे में जानकारी दूँगा जैसे आपको ग्यात है कि वर्षों से प्रोड़क्टिविटी लिंक्ट बोनस जो है वो रेल्वे के नॉन गैस्टेड इंप्लाइस को मिलता है एक कमेटी का गठन किया गया है जिसके फॉर्मूले के अधार पर प्रतिवर्ष का बोनस तै किया जाता है अति विशम आर्थिक परिस्तितियों के बावजूद भी मानिने परधान मंतरी मोदी जी की नेतरतव वाली कैबिनेट मीटिंग में इनरने किया गया है कि इस साल भी 78 दिन की बोनस दिया जाएगा रेल्वे के करमचारियों को और ये नॉन गैजटेड एंप्लाइस के लिए होता है 11,56,000 नॉन गैजटेड एंप्लाइस इससे लाभानवित होंगे और कुल मिलाकर 1,985 क्रोड पे इसके उपर वै होंगे फॉर्मूले के अधार पर 72 दिन का बनता था लेकिन उसके बावजूद मानने परधान मंतरी मोधी जी ने और कैबिनेट ने इस पर निरने लिया इस से रेल्वे के करमचारियों का मनुबल भी बढ़ेगा और आने वाले समय में रेल्वे में और मुनाफ़ा हो और अच्छी उसकी परफॉर्मेंस हो उस दिशा में भी इसका लाब मिलने वाला है हर साल ये दशेहरे और पूजा की छुटियों से पहले निरने किया जाता है इस बार भी उससे पहले त्योहारों से पहले निरने किया गया और इसके लाब भी 11,56,000 से ज़्यादा नॉन गैस्टेड एंप्लाइज जो है रेलवे के उनको इसका लाब मिलेगा 1,985 क्रोड पे लगबग इसकी उनकोपस पर वैय होगा इसके लाब दूसरा बड़ा निर्णे मनिस्ट्री आफ टेक्स्टाइल से जुड़ा हुआ है जैसे आपको ग्यात है पिछले कोविड के समय से लेके अब तक लगातार बड़ी रिफॉर्म्स देशपर में आई और नएने सेक्टर्स को भी खोला गया प्रड़क्शन लिंक इंसेंटिव जैसी योजनाओं को भी लाया गया ताकि देश में मनिफेक्ट्रिंग को बल मिले एक्सपोर्ट में भी बढ़ातरी हो और मानिय पियुश कोईल जी ने पिछली प्रेस कॉन्फरेंस में बताया था कि पहले छे महिने का जो निर्याद आज तक का सबसे ज़्यादा हुआ वो इन पिछली छे माही में हुआ है और इस बार भी कुछ ऐसी ही योजना मनिस्ट्री आफ टेक्स्टाइल के लिए जहां एक और लेकर आये हैं उससे जुड़ा हुआ है ये सरकार ने निर्णे लिया है मानिने परधान मंत्री मोदी जी के नेतरतब में पीएम मित्र योजना लॉंच होगी इसमें पांच वर्षों में कुल मिलाकर 4445 क्रोड पे का व्य होगा साथ मेगा इंटेग्रेटरी टेक्स्टाइल रीजनल एंड एपरिल पार्क इस पर तयार होंगे पीएम मित्र योजना जो है ये टेक्स्टाइल और गार्मेंट के खेतर में एक बहुत बड़ा योगदान दे की जहां इंडस्ट्री को लाब दे की वहीं पर लाकों लोगों के लिए प्रतेक्श और प्रतेक्श पर